नमस्कार स्टुडेंस, आज हम लोग क्रिटेडिया की एक दूसरे टॉपिक पर बात करेंगे, यह टॉपिक ऐसे ऐसे है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप अच्छी तर से देखिए, मैं कोशिप्स करूगा आपको अच्छी तर से समझाने का, तर से टॉपिक ऐसे एस, यह क्या कहता है, कहता है, अगर कोई दो ट्रेंगल है, एक ट्रेंगल एबी सी है, और एक ट्रेंगल पी क्यू आर, इंट्रेंगल एबी सी एन इंट्रेंगल पी क्यू आर, अबको दिया हुआ है, एंट्रेंग्ट एल से से समझाने की आर, आर एल से स्मिर ऑल डटेंगल एल एल से सिताओंगल एल बाई पी क्यूब is equal to AC by PR, AC by PR, यह हमको दिया हुआ है, हमको सावित क्या करना है, तो प्रूब, सावित करना है, यह ट्रेंगल और यह ट्रेंगल सिमिलर होगा, या हम यह कह सकते हैं, कि इसका बाँठी दोनों एंगल्स इक्वल होगा, यानि एंगल P, एंगल P is equal to एंगल Q, और एंगल C is equal to एंगल R हो जाए, तो प्रूब करना है, एंगल A is equal to एंगल P, यह तो गिवन ही है, एंगल P is equal to एंगल Q, और एंगल C is equal to एंगल R, और इसको हम यह भी कह सकते हैं, कि यह ट्रेंगल और यह ट्रेंगल हमको सिमिलर करना है, तो चलिए देखते हैं कैसे इसको प्रूब करते हैं, सबसे पहले हम लोग एक construction कर लेंगे, ऐसा other criteria में हम लोग देखे थे कि triangle ABC के sides को triangle PQR के side से छोटा लेंगे, ऐसा इसले लेते हैं कि इसी के length का हमको यहाँ पर cut करना है, तो AB के equal PQ में DA का इसा point cut किये, जो AB is equal to PD हो जाएं, और PR में AC के equal हम cut कर लेते हैं, माल लेते हैं, PD is equal to AC, cut, PD is equal to AB, and PE is equal to AC and join, join DE, और DE को हम join कर देते हैं, join DE, यह हमारा construction था, अब हम proof देखते हैं, किस तरह से इसको हम proof कर सकते हैं, इसका proof देखेंगे, तो सबसे पहले हम को साबित करना है, BC, DE, QR के parallel है, सबसे पहले हम इसमें साबित करेंगे, DE, QR के parallel है, हम इसा इसलिए करेंगे हैं, क्योंकि अगर हम DE को इसके parallel साबित करते हैं, तो इसका angle D, angle Q के equal हो जाएगा, और angle E, angle R के equal हो जाएगा, फिर हमको साबित करना है, ये triangle, triangle ABC, triangle PDE के congruent है, ऐसा करके, हम angle B को angle D के साबित करेंगे equal, और angle C को angle E के equal साबित करेंगे, तो इस परकार से ये angle इसके equal हो जाएगा, और ये एंगल इसके इकवर हो जाएगा, तो हमारा प्रूब हो जाता है, तो सबसे पहले हम लोग जो गिवन है, इती गिवन, इती गिवन डाट एवी बाइ PQ, एवी बाइ PQ, इस इकवर टूब एची बाइ P R, ये हमको डिया हुआ है, लेकिन हम लोग construction किये हैं AB के जगर पे PD तो हम लोग AB के जगर पे PD लिखेंगे PD by PQ is equal to और AC PE के equal है इसलिए हम लोग इसके जगर पे PE लिखेंगे PE by PR अब हमारे पास आजाता है PD by PQ PD by PQ is equal to PE by PR Converse of Thrift theorem के पतापिक अगर इतना PD by DQ is equal to PE by ER हो तो हम इस को इस लाइन को DE को QR के पैलल कर सकते हैं तो Converse of Thrift theorem ये काता है PD by DQ is equal to PE by ER लेकिन हमारे पास है PD by PQ PD by PQ और PE by PR तो हम इसको इस तरह से कैसे कर सकते हैं तो अगर हम इसमें add कर लेगे जैसा हम Converse of Thrift theorem में बताए थे कि अगर इसमें one add कर देते हैं तो हमारे पास ये आ जाता है तो आप इसको इस स्थिति में भी DE को parallel QR कर सकते हैं और इस स्थिति में भी हम DE को QR के parallel कर सकते हैं तो हम लिखते हैं by Converse of BPT by Converse of BPT DE parallel QR DE QR के parallel हम कर देए प्रूब DE is parallel to QR अब अगर DE QR के parallel है तो हम कर सकते हैं therefore angle D is equal to angle D is equal to angle Q and angle E is equal to angle R ये corresponding angle से हैं अब हम को साविद करना है ये triangle और ये triangle को congruent करना है तो हम लोग लिखते हैं इन ट्रेंगल इन ट्रेंगल ABC and ट्रेंगल PDE इस तो ट्रेंडम को हमको congruent करना है तो हम लिखते हैं AD is equal to PD AC is equal to PE by construction ये हम लोग construction किये थे शुरू में ही इसको construction कर लिए थे थो हमें जाका सकते हैं उसके बाद angle A is equal to angle P angle A is equal to angle P ये given है given तो by SAS side angle side से side angle side से हम इस तोनों ट्रेंगल को congruent कर सकते हैं देरफोर by SAS congruent कुल्थेरिया triangle ABC triangle ABC is congruent triangle PD PD और जब ये दोनों triangle congruent हुआ तो हम कर सकते हैं angle B is equal to angle D therefore angle B is equal to angle D angle P is equal to angle D angle C is equal to angle E angle C is equal to angle P but angle D and angle Q are equal angle C but angle D is equal to angle Q angle D is equal to angle Q angle B is equal to angle D and angle D is equal to angle Q therefore angle B is equal to angle Q therefore angle B is equal to angle Q and angle C is equal to angle E, angle C is equal to angle E, but angle E is equal to angle R, but angle E is equal to angle R, angle C is equal to angle E, and angle E is equal to angle R, therefore angle C is equal to angle R therefore angle C is equal to angle R तो इस परकार से हम देख लिए कि B angle Q के एक्वाल C angle R के एक्वाल और A angle P के एक्वाल already given दोके एक्वाल